आएगी धमाका मचाएगी क्योंकि वो स्त्री है, कुछ भी कर सकती है। इस तरीके से मचाएगी मतलब हिला देगी सबको, हमको भी और लोगों को भी, वो नहीं पता था। एक सरियल सा एक्सपीरियंस था, फ़ैन बॉय बन के गया था, बट कहीं ना कहीं मेरे अंदर ये था कि फ़ैन बन के मुझे नहीं उनको डायरेक्ट करना है, I have to direct him. Script अगर बोलेगी, स्क्रिप्ट मांगेगी तो मैं दूंगा उसको। फर्स्ट से ये छः साल में बनी थी, ये छः साल नहीं लगेंगे, तीन साल तो लगेंगे।
ये अंदर का जो एक्टर है ये कब से जागा है, ये क्या था?
ये एक्टर नहीं है, ये सिर्फ देखोगे तो अब ये डांसर है जो गोविंदा का बहुत बड़ा फ़ैन है, था, है, और शादियों में जिसको डांस करने का बहुत शौकीन शौक था। एंड जब भी आप गाने आते हैं आपकी फिल्म में, आपको सुनाए जाते हैं कि हाँ ये गाना हम लोग अपनी फिल्म में रखेंगे, अगर आप थिरक थिरक रहे हो उसमें, एंड मुझे थिरकते हुए मेरे कोरियोग्राफर ने देख लिया था एंड he was like कि मैं आपको अंदर डालूंगा ही सर। तो उसके बाद से ही सिलसिला चालू हो गया कि स्त्री में मुझे नचवा दिया, स्त्री में मुझे नचवा दिया, उसके बाद मुझे आ, उन्होंने बाला में नचवा दिया, एंड करते करते अभी वो नॉर्म बन गया कि मुझे नाचना ही है। और सब में आप देखोगे मुझे अच्छा डांस नहीं आता, मैं बहुत ही ऑफ बीट हूँ, बट मुझे नाचना बहुत पसंद है। मतलब नाचना इन द सेंस शादियों में नाचना बहुत पसंद है, तो आ, अपनी फिल्मों में क्यों नहीं नाचूँ। अब आइडिया तो था कि आएगी, धमाका मचाएगी क्योंकि वो स्त्री है, कुछ भी कर सकती है, एंड स्त्री का पावर बहुत बहुत ज़्यादा होता है। आ, इस तरीके से मचाएगी, मतलब हिला देगी सबको, हमको भी और लोगों को भी, वो नहीं पता था। बट अब यकीन रखिए स्त्री जब भी आएगी वो ऐसे ही करती है। That's how they come. लगता था मुझे पता पहले चल जाता था, आ, मेरा प्रोड्यूसर मुझे बता रहा आज इतना कर दिया तूने, आज इतना कर लिया, बताते रहते थे मुझे। बट उसके साथ साथ अच्छा बहुत लगता था, बट मुझे हमेशा से ये लगता था यार अगला अगला और मेहनत करनी पड़ेगी, बहुत कितनी इसमें इतनी मेहनत करी है, रातें नींद हराम करी है, और कितनी क्या क्या करना पड़ेगा। तो मज़ा भी है, बट इसके साथ साथ एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आई है कि आपको अच्छा काम करना है, आपको अच्छी फिल्में बनानी है एंड लगे रहना है ईमानदारी से।
हकदार समझते हैं स्त्री के सक्सेस का?
मुझे ये सवाल आप सबसे जानना है कि आपको क्या लगता है, आप एक पिक्चर जब देखने जाते हैं, आप सिर्फ एक किरदार के लिए पिक्चर देखने जाते हैं? नहीं। पिक्चर आदमी देखने कब जाता है? पिक्चर देखने जाता है एक एंटरटेनमेंट, एक मज़ा आता है। उसके बाद उनको लगता है अरे फिर आपको अगर वो shraddha kapoor आपको नहीं लगी, वो किरदार लगी आपको, you know, तो वो किरदार जब चेंज टर्न होता है आ, अपनी रियल सेल्फ से कैरेक्टर में, तब जाके पिक्चर पिक्चर बनती है। और उसमें एक किसी इंसान का मेरा हाथ या किसी एक का हाथ होना बहुत वैसी बात हो जाएगी कि आपने आप आप फिर आप कुछ भी कर सकते हो, you know. तो मेरे लिए, मेरे अब लोग बोलेंगे स्टार कौन है, मेरे पास स्टार होता है ना, जैसे ये स्टार होता है, पांच वो बने होते हैं, तो वो पांचों हैं मेरे लिए स्टार। एंड उसके पीछे जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट लोग हैं जिन्होंने फिल्म बनाने में मेरी मदद करी है, चाहे वो मेरा प्रोड्यूसर हैं, चाहे मेरे वो टेक्नीशियंस हैं, उनका बहुत बड़ा हाथ है।
कोई फिल्मों में ऐसे फिर से हमें कैमियो देखने को मिल सकता है आपका?
बिल्कुल मिलेगा। जब जब मेरी मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ हर फिल्म में कहीं ना कहीं मैं होऊंगा ही, क्योंकि मुझे लगता है कि वो मेरा लकी चार्म है। पता नहीं, I am not sure but मिलेगा। एक्चुअली आपको बोलूँ मैं, जब हम लोग मतलब ये मैं बहुत बार बोल चुका हूँ how I met him. हम लोग शूट कर रहे थे स्काई फोर्स का लंदन में, एंड उन्होंने मुझे बोला कि ऐसे ही हम लोग बात कर रहे थे, प्रियदर्शन सर की बात कर रहे थे, एंड बातों बातों में मैंने उनको बोला सर एक पिक्चर में मेरा पिक्चर में एक रोल करोगे क्या? एंड उन्होंने ऐसे बोला हाँ हाँ बेटा क्या है बताओ क्या करना है। तो मैंने कहा एक छोटा सा कैमियो है, ऐसा ऐसा करके ये कहानी है। उनको डायलॉग सुनाए, उनको बहुत पसंद आया। एंड विद इन थोड़े दिन के उन्होंने बोला एक संडे में खाली रहता हूँ, उस संडे में तेरे लिए कर देता हूँ। एंड वो संडे को आके उन्होंने शूट किया मेरे साथ, एंड बड़ा मज़ा आया उनके साथ शूट करके। मतलब ये तो सभी सब बोलते हैं, बट मुझे कम मुझे ऐसा लगा कि जिनको देख के आप बड़े हुए हो, जिनकी कॉमेडी देख के आप बड़े हुए हो, जिसका ह्यूमर आपको बहुत पसंद है, एंड आप उसको डायरेक्ट कर रहे हो, एक सरियल सा एक्सपीरियंस था। फ़ैन बॉय बन के गया था, बट कहीं ना कहीं मेरे अंदर ये था कि फ़ैन बन के मुझे नहीं उनको डायरेक्ट करना है, I have to direct him, but the way we connected on set was super.
Sir, is there any chance you would see Akshay Kumar in Stree 3?
देखिए, ये सब लोग मुझसे ये सवाल पूछ रहे हैं, बट स्क्रिप्ट अगर बोलेगी, स्क्रिप्ट मांगेगी तो मैं दूंगा उसको, स्क्रिप्ट ने नहीं मांगा तो नहीं मिलेगा।
So Stree 3 जो है वो अभी से लोग Stree 2 देखने के बाद इसी ईगरनेस में कि कब रिलीज होगी, we don't know, जानना नहीं है डेट, I know वो नहीं इतनी जल्दी होगा, अभी बहुत काम बाकी है, बट क्या हम वो साल जान सकते हैं because audience is crazy about Stree 3?
uh, मुझे लगता है पीछे फर्स्ट से ये छः साल में बनी थी, ये छः साल नहीं लगेंगे, तीन साल तो लगेंगे।
Okay.
तहे दिल से शुक, शुक्रिया करता हूँ आप सबका जिन्होंने ये फिल्म देखी और जिन्होंने उसको जैसे मैसेजेस आपने मुझे भेजे, ट्विटर पे डाले, इंस्टाग्राम पे डाले, जहाँ भी डाले, जो आप बोल रहे हो कि बहुत दिन बाद हंसा हूँ, बहुत दिन बाद सिनेमा में जाने का मज़ा मिला है, मैं उसके लिए बहुत शुक्रिया हूँ। मैं भी आपकी तरह हंगरी था थोड़े साल पहले, मुझे भी ऐसा फिल्म देखने का मन था क्योंकि मैं भी आपकी तरह ही ऑडियंस था पाँच साल छः साल पहले तक। अभी मैं फिल्म मेकर बन गया हूँ, बट जिस तरीके का क्रेव मुझे था, मैंने वही क्रेव मुझे मौका मिला है बनाने का, आपके तक लाने का। एंड मैं कोशिश करूँगा पूरे ईमानदारी से, पूरे दिल से आप सबको वैसा एक्सपीरियंस देने का। अगर कभी गलती हो जाए तो माफ़ कर देना, अच्छा हुआ तो ऐसे ही सराहते रहना।